तो असलाम अलेकुम हादर आपने नई वीडियो के साथ तो आज हमारा टॉपिक नंबर है थ्री पॉइंट वन मोमेंटम इंटर्म ओफ फोर्स यानि कि यहां भी हम मोमेंटम को डेल करेंगे विट इंटर्म ओफ फोर्स यानि कि मोमेंटम पर फोर्स का क्या असर है जेकिन जाता है उसे अधर देखते हैं मॉमेंटम की बारे मैं मोमिंटम का Fórmula क्या होता है टी अक्रटोwy म करते हैं कि को क्लिद आप आ Dal Kr कि कमेंटम केंजिक लेंगे मॉमेंटम करें तो dock को मॉमेंटम करने कि अज़ जाएका लेखने कि मोमेंटम सोफ फॉर्स के रिस्पेक्ट से कि फॉर्स में चेंजिंग करने से में ते क्या फर्ल पढ़ता है तो आज जरा देखतें ठीक है तो इसका मास है मॉविंग मेड इनिशियल विलॉस्टी एक बॉड़ी है घिरक यह का मासक है हमारे पास मोच है और इसकी डिर स्विय उणा फॉर्स मासक एक प्रीक होता है घीच चेप आँजर्णफ है जर ईसके यह तो पहले कि यह और घ्रकाट अब उसके पर क्या हुता एक करती है della etmek पर वाटके होगा इकस्टनेरेशन क्रोड्यूस होगे अईटारेशन खाले कि है इन कि अप जानते हैं कि तो इसकी विलास्टी भी आई है तो इसके फोर्स लेगा तो इसमें चेंज विलास्टी होगा और इसकी विलास्टी क्या हो जाएगी आगे बढ़के यह कार जो भी है यहां पर आजाती है टुछ लीएफ इसकी विलास्टी क्या हो जाएगी वियाफ क्योंकि इसमें आया चेंज विलास्टी तो यह होगी फाइनल विलास्टी और यह है इनेशर विलास्टी थिक तू लिखा वाइब विश्प्रोड्यूजिस ऑन एक्सलरेशन यहां रखकते लिए आपको आगे रहे तो एक्सलेशन क्या करता है विलास्ली में तब्दिली लाता है आप इस बाद पर गवब करें तो गभल अगर इनिशल में तो इसका भी कुछ ना कूछ momentum होगा ठीक है तो यह बेटा यह बिफॉर एस्टेट है ठीक है न और यह आफ्टर चेंजन लॉस्टी यह फॉर चेंजन लॉस्टी और यह आफ्टर चेंज लॉस्टी तो इन जो ठीक है याद रखना आपको तो तो देखे इस पीज इक्वल टू एम वी एंड एम इस कॉंस्टैंट अगर पीज इस इक्वल टू एम वी है और दोनों कंडिशन प्रे इनिशियल और फाइनल में दोनों क्या है माझ वॉड़ी में वलॉस्टी में फर्क है थेंगे न तो तो मेरे इसकी तब्स परदिल होती है। तो लगा-कर यह तो मोमेंटम बढ़ेगा तो ममेंटम फर्क आएगा क्योंकि को आपने वीडियो निए देगी वीडियो को ज़रूर करें तो आज करते हैं जिसमें momentum in terms of force आपके पास मौजूद होगा ठीक है तो आए जब इसमें momentum एक before change in velocity और एक after change in velocity है तो इसके लिए क्या होगा आपके पास इसके लिए तो आपके पास कुछ इस तरीके से होगा ठीक है बिफोर चेंज इन विलास्टी यह होगा आपके पास एक आप टो है उ और भी आइंट की और और भी आइंट क्यों है और फिआ खुआ क्यों है तो हम इसके बार मालूम करेंगे चेंज इन मोमेंटम क्या मालूम करेंगे चेंज इन मोमेंटम तो हम जानते हैं कि चेंज इन मोमेंटम किसके बराबर होता है तो चेंच के बनाबर सोचे जड़ी दिमाघ आप फैसे बराबर होतार के पास V- माइनेस विस एक पर होता है तुझ के बराबर होता है किसके बराबर होगा final मोमेंटम ओक पास बराबर होगा इसको मैंने या वर्धिंग दीछ आ है तो इसको मैंने या वर्डिंग पे लिखा है और अगले वार उसको सिंबॉलिक फॉर्म में लिखेंगे विलकुल वैसे यह फांस नोमेंटम माइने इनशल मेंटम जैसे है अगर आपको करना कुछ यूँ पढ़ेगा तो आप लिखेंगे इसकी जगह पी एफ माइनस पी आई उके थी आप के चेंज पी-दि Humै कि लिखेंगे वैल्यू एम वी F इनिश्यल में आप लिखेंगे M di i कि अधियर है आपके पास अब उसके बाद आपको क्या करना है आपको इसमें डिवाइट करवाना है दोनों साइट तीस तेजिए नहीं दोनों इस तरफ भी और इस तरफ भी तो तीसे दीवाइट करवाना है यानि कि आपको दा रेट सब्सक्राइब करना है तो इसको क्या करना है आपको टी से डिवाइट कर देना है तो इधर मैं लिग देता हूं activity both sides by T for Rate of change of momentum so rate of change of momentum है तो पी एफ माईनेस पी आइड दिवाइड वाइड वैडरी इस इक्वाल टू कि एम-विए आइड माईनेस एम-वी आइड आपके पास कुछ औरना और आपके पास क्या को माना दोनों जागा एम कॉमन आ रहा है तो आप क्या कीजिए एम कॉमन रख दीजिए चीक है और यह लिखा जाएगा क्या वी एफ माइनेस वी आई डिवाइड़ेड़ वाइटी अब जरा आप इसने गौर गरें ब्रैकेट वे जो ट्रम्स लिखी वी है वी एफ माइनेस वी आई डिवाइड़ वाइड़ वाइटी यह किसी चीज के बराबर होता है किसी एक खास चीज के बराबर होता है किसके बराबर होता है किसके बराबर होता है कि पास एक्सलरेशन के बराबर होता है एक्सलरेशन के बराबर यह होता है ऐसी बात है तो ह एक्सेलरेशन इप्सेलरेशन टीक्वाइशन टो को ल्ट लेज तो जागा बुट्ट लेगे एक्सेलरेशन को तो इस तमाम चीदों मैं यहां लिख रहा हूं प्स माइनेस पी डिवाइड़ेड़ बाइटी इस एक्वल टू यह अपनी जगा मौजूद है ठीक है और एक जगा के पास क्या जाएगा एक्सलिरेशन आजएगा एक्सलिरेशन ठीक है तो आप यह भी जानते हैं कि कि में किसके वराबर होता है जो कि आपको चैप्ट यूनेट नमेठरी की पहली वीडियो में फोर्स पढ़ाया गया था तो यहां पर अकॉर्डिंग टू न्यूटन सेकंड लॉफ मोशन ठीक है न्यूटन के सेकंड लॉफ मोशन के मताबिक आया है तो आप यहां पर लिखें अकॉर्डिंग टू तू न्यूटन सेकंड लोल आफ मोशन टीक है न्यूटन सेकंड लॉफ मोशन आफ इज Ride टू एमे ठीक है एफ इस इकुल टू एम मता कि आप में की जगा पुट कर देंगे क्या पूट कर देंगे एफ और यहां के पास इसको इस तरह लिगेंगे पी एफ माइनस पी डिवाइड़ेड वाइड वाइट तो इस तरह के पास क्या है यह फॉर्मुला ड्राइफ हो गया चेंज इन मोमेंटम के लिए ठेक है चेंज सकता है यह चेंज लिए सकते हैं डेल टी यह बैटाफ चेंज इन पी डिवाइड अधाइट यह गया और इसके लावा यह फॉर्मुला भी इस्तेमाद हो सकता है यह यह मालूम करना है तो आब इसको हटा कर पूरा मोमेंटम भी लिख सकते हैं ठीक है ना फोर्स लिख सकते हैं अगर आपको फोर्स मालूम करने हैं तो इस टेडिके तमाम मामुलत हल हो जाएंगे तो यह एक जैयरिवेशन ट्राइब होगा यह पेपर में आ सकते हैं तो आप यहां तक थीक्ति से माल होगा तो यह हैं पे इसको रड़ा गर ऑगभा कियोंकि यह बराबर है किसके बराबर रहुद हां किसके बराबर है आफ के बराबर है तो इस तमाम टर्म्स को अटाकर हम यहां पर भी लिख सकते हैं पर द्राइशन कर praising की घार मार joking कि लेंगे हैं तो यह एफ माइनेस वी आई डिवाइड़ वै तो यह तीना फॉर्मल नुमेंटम के सवालात को हल करने के लिए इस्तेमाल होगा तो इसके बार हम लोग करेंगे वर्क एक्जैंपल नंबर थ्री तो आएं सवाल को सॉल्फ करते हैं तो सवाल मौझूद है फॉर्स तो हमेmost क्या माद़ें करना थी ससवाल में इस सवाल में माुत टू रैस्त पर किया होती है रास्ट थो इस पर किया होती चैंद मैं हमें चार सेорот फ्सक्स इसे लेकर आना है मैं चो रेस्ट पर आना है इस पर जब आएगी तो ऐसका हमारे का जीरो होगा रेस्ट पर आएगा तो इसका विए क्या होगा हमारे बास जीरो और इन फूर सेगंड चाल सेगंड में लेकर आए ओके फ्रॉम इट्स इनिशल विलास्टी और इसकी इनिशल विलास्टी आगे पास 16 मीटर पर सेकंड यह जो गाड़ी जो मूफ कर रही है कोई ब बाड़ी हमारे पास दे मास ऑफ दा बाड़ी स्थरी के जी और बाड़ी का मास है तीन के जी तो बताएं उसको रोखने के लिए उसको रेस्ट पर लेकर आने के लिए कितनी फॉर्स हमें दरकार होगी तो आईए सबसे वहले सबस्वाल कर डेटा बनाते हैं और उसके बस दो मास ऑफ दा बाड़ी के लिए में विए सेम्ब रेस्त अमाइल करेंगे मास ऑफ दा बाड़ी इस ठीर के के जी मास अभाड़ी इस चैने जरह बताएं आप यहां पर भी आई कितना भी को हैं तो नीशल स्थी वेलोस्ती आपके पास है शिक्स्तिन नीटर के सेकंड फान तो जीरो मीटर पर सेकंड लिख देते हैं ठीक है टाइम कितना आपको चाहिए चार सेकंड चाहिए और चार सेकंड ने बॉड़ी को रेस्ट पर लेकर आना है तो तो हमने तमाम कॉंटिटेश लिए डेटा बना लिया अब बढ़ेंगे हम सॉलिशन के तरफ तो इसको तरीके हैं डिफेंट टिचर साब को डिफेंट टरीके से करवाएंगे सबसे बहुत हम यहां बुक वाले तरीके को फॉल्ल करेंगे आफिस के बाद कुछ डिफेंट तरीके देखेंगे ताकि मामलात को समझने में असान नहीं हो और दिमाग भी तेस्ट चले लिए तो इसक चेंजन मोमेंटम डिवायड़ड वाय डाइम सरी च्रीमिंट दाइम डिवायड़ड वायद टाइम तो यह पी-फ माइस-पी-आग मदब क्या है चेंज इन देल पीडिवायड़ ऑई ड़िवायड़ टी ठेक है इसको इस तरीके से भी लिखा जा सकते है अगर आप और शो चाहें तो इसको इस तरीके से एक्सपेंड भी कर सकते हैं एक एक्वल टू पी एफ माइनेस पी आई डिवाइड़ बाइट यह फॉर्मॉले इस्टेमाल करें हम सवाल को सॉल्फ करने ही लेकिन अगर आप यहां देखे तो यहां कहीं भी पी एफ की वैल्यू पी आई की वैल काम करेंगे मालूम करने के लिए क्या करेंगे काम करेंगे तो पी आई की वैल्यू के लिए काम इस तरीके आपना पता होना चाहिए क्या होता है पिश्वाल्ट्व M vi-pi is equal to M vi तो इस formula से आप PI मालुम कर सकते हैं mass कि आपको दिये गया है 3 kg mass आपको कितना दिये गया है 3 kg उसके बाद आपको vi कितना दिये गया है 16 m per second 16 m per second तो 3 16 से multiply होगा magnitude से तो आक पास क्या आजाएगा 78 तो पी आई के पास आया 48 किलोग्राम मीटर पर सेकंड तो पी आई की वैलियू आपके पास आगगी अब दूसरा आपको काम करना करना है 4PF काम करने 4 कि समघे next पर आगी हमारे पास तो आप कप कब करना है 4PF के लिए 4PF के लिए हम चेक करेंगे क्रेंगे कि लिए 4PF प्रिए उपिए आप सेम रहेगा दोनों कंडिशन मास सेम रहेंगी आपके पास इसमें वैल्यूस को फीट करें मास में आजाएगा कि यहां पर मैं तमाम फॉर्मले के साथ यूनिट्स भी लिख रहा हूं इसको कहते हैं डैमेंशन अनलैसिस और डैमेंशन अनलैसिस को करना चाहिए लेकिन बास ल सब्सक्राइब करने की तरफ ना हो और इसकी जो आपके पास है विलॉस्टी विएफ जीरो मीटर पर सेकंड अच्छा थिरी जो है जीरो सा मड़ी बलाएगा और सभी जीरो हो जाएगा तो इदा जब पीएफ आपके पास आएगा जीरो पीएफ वैल्यू आए वह आपके लुए बस क्या आई जीरो ओके थो अब आये इसको सॉल्फ करते हैं अच्छा हम इसको और एक्वेशन वन का नाम देने जादर भेटर है तो मैं यहां पर लिखूँ हूं है सब्सिट्यूट और वैल्यू इन एक्वेशन वन यह तमाम वैल्यूशन ने पुट करने जा रहा हूं तो वह मेरे पास मौझूद है किया है एफ इस एकवल टुप एफ की वैल्यों हमारे पास यह जी लिए पी-आई की वैल्यू हमारे पास क्या आई है जरा चेक करें पी-आई की वैल्यू आये 48 किलोग्राम इंटू मीटर पर सेकंड जिए कितना है ने रहां चेक करें फूर सेकंड डिया है कितना सेकंड डिया गया है फूर सेकंड 7 ऐसे अमाद करें कि अब इसके हम आगे बढ़ते हैं देखते हैं क्या होते हैं जीरो से खतम हो जाएगा ताक के पास बचाएगा बचाएगा फॉर्टी एट किलो ग्राम इंटू मीटर पर सेकंड डिवैड़ेड वाइफ फॉर सेकंड ऑके क्लियर है तो अब इसमें क्या होता बेटा यह फॉर बंदा फॉर और यहां के पास आजाता है कि इतना आजेगा बास माइस ट्वध फॉल्फ सेखने और नीचे चीड आसंप सेकंड मौजूद चाहिए तो यहां स्सॉट होगा तो माया स्टूल किलोग्राम इंटू मीटर पर सेकंड स्कॉार और किलोग्राम इंटू मीटर पर सेकंड इसकॉार आपके पास वराबर होता है न्यूटन के तो कितने न्यूटन फोर्स की आपको जरुवत होगी इसको रेस्ट पर लाने के लिए ठीरी केजी जिसका इस बॉड़ी का मास है और उसकी इनिशल लॉसी 16 मीटर पर सेकंड है तो उसे आपको रेस्ट पर लाना है चाल सेकंड में तो आपको 12 न्यूटन का फोर्स दरकार हो है बुक एक्जैम्पल में तो लेकिन आई यह इसे में छोड़ा चौट फॉर्मॉले के मदद से करते हैं इसको मिटा देता हूं मैं तो यह आप लिख ली जाएगा इसकी शॉर्ट ने लिजेगा तो मैंने बदाया था आपको इसको सॉल्फ करने के लिए आप फॉर्मॉ लिख्यार पारा के लिगा थे लिख ऑंगा फारला के लिख्यार के पास जीरो एंपी भी कज़िए अ खिरो utx न्मा के लिख्य ». मिट्र पर सेगए ताइम जो आपको दिया गया है फोर सब्सक्राइब उसको आगे बढ़ते हैं यहां पर धिरी के यह तो झाल घ्राष क्योंक्येद्ध जीरो था खतं ठीक यहां बचाएगा सिक्स्तीन meters per second divided by four seconds नैंए तो इतली के लिए जीए और यह देल सुक्तिने यह सेकेंड उपर जाएगा और क्या हो जाएगा सेकंड स्कुर्ण हो जाएगा ठीकर यहां यहां वहतंब कैसे का पर स्मू सूल जा सूर्ण 16 और कि हुआ मेकर पर सेकंड इसक्वाइर क्या किसे हुआ 17 meter पर सेकंड इस तरीके से भाया यहां तो सेकंड सेस्कॉयर हो जाएगा सेकंड से से वन का button धाते हैं तो कि इस तरीके से सब्सक्राइब कर जाएगा तो मीटर पर सेगंड स्क्राइब हो जाएगा ओके यहां किलोग्राम इंटू मीटर पर सेगंड स्क्राइब होता है न्यूटन के तो आपको लगई तो इसके निटर्फ दर्कार होगी जिस बॉडि के मास्ट तीन केजी है और इसकी निशल लॉस्टी सिस्टीन मीटर पर सेगंड है और उससे चाल सेगंड में रुकना है तो इतना फोर्स आपको दर्कार होगा ठीक है इसके गर हम एक एक स्वाल को भी सॉल्फ करेंगे तो ऐने के वाइन हएं एक देटर हैंगे अस्फित ह KIM क्लिग मोविंग विद वार स्टे आफ टैने मीटर पर शेगंड मुविंग विद एक लियुक्र स्क राइंचेश के । सब्सक्राइब यह पढ़ते हैं समझते हैं कि फाइंड फोर्स रिक्वाइट इस्टॉप बाड़ी इस्टॉप कहा रहा है तो मतलब वह इनेशल वेलास्ती है और यह फाइनल है और स्टॉप हो जाएगा फाइनल स्टॉप क्या होगी जीरो तो वी आई आपको दिया गया है ले लगाए बदाये पर सेगंडे वी आपको दिया दिया गया है जीरो मीटर पर सेगंड कि मौडी को स्टॉप करना है क्लियर को दिये है अचे हम बोलगे स्वार्मॉला वील्ट के पास पता है कि ये शौRट मथन आप वह क्या है फ ऑब तो एम ठीक एश इकॉल टू एम इसके बाद क्या होगा वह आपके पास पता है कि नहीं प्ला पता है कि यह क्या होगा मैं वी एफ माइनेस वी डिवाइड बाइटी च्छी कि यह फार्मुलेस स्वाल करेंगे और सावाद को सॉल्फ कर लेंगे मास में आजाएगा कि पास पर सेकड़ टाइम आपके पास आजाएगा टू सेकंड लेर इस प्रैकिट के अंदर जवाब चीजें इसको सॉल्फ करेंगे इससे बहले फाइफ की जी चोड़ दें यह तो गया तो अंदर बचा टैन मीटर पर सेकंड डिवाइड बैट तू सेकंड एक यह फाइफ के जी यह क्या है सेकंड उपर जाएगा सेकंड डी स्कूर हो जाएगा इक यह पता होना से पीछे से पास वाला को बताया ठीकुत टू से कटे गा क्युपधो तो यह गया कि आगए कि व्रसमाल पर. Works कट के यह 5K5 or 5 माइटिपलाइं होंगा के पास आ जहेगा 25-ध को क्लि अपर इसके न्यूटन के वरावर होता है तो माइनेस 25 न्यूटन फोर्स लगेगी इस बॉड़ी को दो सेकंड के अंदर रोखने के लिए अगर उसके विलाउस्टी टैन मिटर पर सेकंड है तो इस तरीके सवाल जो है आपके पास सॉल हो जाएगा इसके लावाज आपको लॉंग इस बीडियों से भी करवाते हैं तो दोनों तरीका आपको आने चाहिए किसी भी तरीके साथ पर में कर सकते हैं ठीक है तो फामुला यह हमारे पास जो है वह हमारे पास F is equal to PF minus PI divided by T यानि force is equal to change in momentum the rate of change in momentum force is equal to the rate of change in momentum जाही स्वामुली को दबारा देखें F is equal to del P divided by T acceleration पढ़ाते हैं हम the rate of change of velocity कह रहे थे डेल वी डिवाइद बार टी दे रेट ऑफ चेंज आप विलोस्टी स्कॉर्ड एक्सेडरेशन दे रेट ओफ चेंज आफ चेंज आफ मेंटम जरेट आफ चेंज आफ चेंज आफ मेंटम इसकॉल फोर्स क्लियर रेट ऑफ चेंज आफ मेंटम बराबर होगा फोर्स है क्लियर है तो आईए इस फॉर्मले को फोड़ा एक्स्टेंड करते हैं है तो डेल पी की जगा के पास आजएगा पी एफ माइनेस पी डिवाइड बाइड टी इसमें हमें पी एक की वैल्यू चाहिए तो हम यहाव फोर्टी एफ के लिए वर्क करेंगे तो फोर्र बी आई तो पी आई के लिए फार्मुलड जाते हैं क्या हैं डागा बंटो एम विह ऐसे क्लियर सपिधिया कितना है 10 मीटर सब कितना है 10 इस पशलिए तो क्या हो जाएगा कि बार्जिए क्या पर सेकन्निया पर सब्सक्राइब करना है काम नीशे करना है लेकिन मैं यहां कर दे रहा हूं ठीक है तो फॉर फाइनल मोमेंटम फॉर्मॉला क्या है पी एफ इस इक्वल टू एम वी एफ मास अगरबस टू केजी और वी एफ कितना अगरबस जीरो मीटर पर से इसका जो अंसर आपके पास आजाएगा वो पी एफ आजाएगा वो जीरो आजाएगा तो इन दोनों वैल्यूस को आप इसमें पूट करेंगे इसको मैं एक्वेशन वन का नाम दे रहे तो हम ठीक है तो यहां लिखेंगे सब्सिक्यूट ऑल वैल यूज इन एक्वेशन वन एक्वेशन वन हमारे साम नहीं है लिखी वी है एफ इस इक्वल टो पी एफ चेक किजिए वैल्यू गया पी एफ की जीरो क्लियर पिया की वैल्यू गया कर पास 20 किलोग्राम इंटू मीटर पर सेगंड डिवाइड़ वाइड टाइम तू यहां बचा माइनस 20 किलोग्राम इंटू मीटर पर सेगंड डिवाइड़ वाइड़ टू सेगंड तो यहां क्या था यह माइनस टैन और यह सेगंड उपर चले जाएगा आपके पास तो यहां के पास हो जाएगा किलोग्राम इंटू मीटर पर सेगंड स्कॉर और किलोग् यहां पर नहीं होई कि मैंने देखा नहीं देखा नहीं तो यह चेंज कर लेते हैं चेंज कर दो 50 यहां जाएगा तो 50 यहां तो यहां 20 की जाएगा मैं क्या करूंगा यहां 20 की जाएगा मैं करूंगा 50 यहां पर यहां के पास 50 यहां पर क्या बचाएगा के पास 25 ऑके बात को गौर से सुनना है किलोग्राम इंटू मीटर पर सेक्ड़ बराबर होता है न्यूटन के तो फोर्स आपके पास केतना लगएगा माइनस 25 इसलिए ब्रेकिंग फोर्स है यानि किसी बाड़ी को रुखने के लिए इस्तेमाल हो रही है तो इस वाज़े से यह माइनस है अगर किसी बाड़ी को इ और और भी टॉपिक्स आने वारे हैं तो जजार कीजिएगा तब तक के लिए जादत दीजिएगा लाहाफिश